राधा अपनी माँ सुशीला के साथ एक झोपड़ी में रहती थी। उसकी माँ काफी समय से बीमार चल रही थी। राधा अपनी माँ की एक ही संतान थी।
उठो माँ उठो, मुझे काम पर भी जाना है, तुम अभी तक सो रही हो।
काश तेरा एक भाई होता तो तुझे इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ती।
अरे माँ, क्या क्या लड़का लड़का कहती हो, मैं भी तुम्हारा लड़का ही हूँ। मैं तुम्हारे लिए सब कुछ करूंगी, जो तुम्हें चाहिए सब ला कर दूंगी।
हाँ, तू ही मेरा लड़का ही है।
राधा एक समोसे की दुकान लगाकर अपने घर का गुजारा करती थी। वो दिन भर में जो भी कमाती वह अपने माँ को लाकर देती और कहती, माँ दवाई टाइम से खा लिया करो।
एक दिन राधा समोसे बेच रही थी तो तभी उसके पास एक लड़का आता है और कहता है,
बहन मुझे बहुत भूख लगी है, मगर मेरे पास एक भी पैसे नहीं हैं।
सोचते हुए अभी तक बोनी भी नहीं हुई है, क्या करूँ, ये लड़का बहुत भूखा लग रहा है। हे भगवान, मैं इसे भूखा भी नहीं देख सकती।
राधा लड़के को एक समोसा दे देती है और कहती है, तुम्हारा नाम क्या है और कहाँ रहते हो?
मेरा नाम मोनू है, मैं पास वाले इलाके में रहता हूँ, मेरा कोई नहीं है। जब मैं दूसरों का कुछ काम करता हूँ तो मुझे कुछ खाने को मिल जाता है। कभी-कभी तो मैं भूखा ही सो जाता हूँ।
राधा मोनू से कहती है कि तुम रोज मेरे पास समोसे खाने आ जाया करो, मैं तुमसे पैसे भी नहीं लूंगी। समोसे बेचने जाती और उस लड़के का इंतजार करती, पर कुछ दिनों से वो लड़का आया नहीं। फिर राधा ने सोचा जाकर देखना चाहिए। अगले दिन राधा मोनू को देखने के लिए उसके इलाके में जाती है तो देखती है एक सेठ मोनू को डांट रहा होता है।
क्या काम करता है, सारा काम बिगाड़ दिया, कल से मेरे पास आने की जरूरत नहीं है।
मोनू उदास होकर वहां से जाने लगता तो राधा उसे आवाज मारती है।
मोनू मोनू, अरे उदास क्यों हो रहे हो, चलो मेरे साथ चलो।
राधा मोनू को लेकर अपने घर में आ जाती है और अपनी माँ से कहती है,
माँ ये मोनू है, इसके माँ-बाप कोई भी नहीं है, अगर तुम कहो तो ये आज से हमारे साथ रह सकता है।
राधा, अगर तुम चाहती हो तो इसे अपने साथ रख लो, तुम्हारे भाई की कमी भी पूरी हो जाएगी।
राधा बहुत खुश होती है और मोनू से कहती है कि आज से तुम मेरे भाई हो, अब दोनों मिलकर एक साथ समोसे बेचने जाएंगे।
हाँ दीदी, मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा, अब किसी की डांट सुनने को नहीं मिलेगी। मेरी दीदी डांटेगी तो कोई बात नहीं।
अब राधा और मोनू दोनों ही समोसे बेचकर अपने घर का गुजारा करने लगते हैं। कुछ दिन ऐसे ही निकल जाते हैं। अब राधा की माँ भी थोड़ी ठीक होने लगती है। ऐसे ही एक दिन राखी का आ जाता है। राधा मोनू के लिए एक सुंदर सी राखी लाती है और मोनू को राखी बांध कर कहती है,
मैंने पहली बार किसी को राखी बांधी है, आज तुम मेरे सगे भाई की तरह हो गए। हमेशा अपनी बहन और माँ का ख्याल रखना।
हाँ दीदी, मैंने भी पहली बार राखी बंधवाई है। तुमने मुझे जो प्यार दिया वो मुझे किसी ने नहीं दिया। लोगों ने मारा पीटा और धुतकारा ही है।